जय हिंद बच्चों, welcome to my EVS class. Let's start the chapter number 12. The name is the sky. Chapter का नाम क्या है? The sky, आकाश। ठीक है, आज हम आकाश के बारे में पढ़ेंगे, आसमान के बारे में। ठीक है, शुरू करते हैं। Identify the identify and name the objects seen in the sky. आकाश में दिखाई देने वाले पिंडों को पहचानिए और उनके नाम लिखिए। यहाँ पे आकाश में जो चीज़ें दिखाई देती है, कुछ चीज़ें, उनका चित्र, उनका पिक्चर दिया हुआ है और उनको आपको पहचानना है और उनके नेम लिखने हैं। ठीक है, पहला है I am a big ball of a fire, I give heat and light. क्या बोला है? मैं एक आग का बड़ा गोला हूँ। ठीक है, क्या बोला है? मैं आग का एक बड़ा गोला हूँ, मैं उष्मा और प्रकाश देता हूँ। कौन है? सन। यहाँ लिखेंगे सन। अगला है you can see me in the sky after rain, I am a band of seven colours. आप मुझे वर्षा के बाद आसमान में देख सकते हैं, मैं सात रंगों का समूह हूँ। क्या है? जब बारिश के बाद आपको एक सात रंगों का एक पैटर्न दिखाई देता है, उसे क्या कहते हैं? रेनबो। यहाँ लिखेंगे रेनबो। अगला है I am silver in colour, I move around the earth. क्या बोला? मैं, जो मेरा रंग है, जो इसका रंग है वो चांदी जैसा है और ये क्या है? पृथ्वी के चारों तरफ घूमता है। यानी ये क्या है? मैं पृथ्वी के चारों तरफ घूमता हूँ। कौन है? कौन है? मून, चांद। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे मून। आगे आ जाइए नीचे। We are many in numbers, we twinkle at night. हम संख्या में बहुत सारे हैं, हम रात में टिमटिमाते हैं। रात में क्या टिमटिमाते हैं और बहुत सारे दिखते हैं आकाश में? क्या है? स्टार्स। क्या है? स्टार्स। अगला है we are eight in numbers, eight is one of us, earth is one of us. हम संख्या में आठ हैं, पृथ्वी हम में से एक है। क्या है? आठ क्या है? ग्रह, ग्रह है ना। ओके, तो आगे हम go outside and see upward in the day time you see a blue cover over you having a big shining ball. This blue cover is called sky and shining ball is our sun. दिन के समय बाहर जाकर ऊपर देखें। जब आप दिन के समय बाहर जाते हैं, घर से निकलते हैं, तब आसमान में देखेंगे तो क्या मिलेगा? एक नीला आवरण देखते हैं जिसमें एक चमकती हुई गेंद है। यह नीला आवरण आकाश है और चमकती हुई गेंद हमारा सूर्य है। जो नीला ऊपर दिखाई देता है वो क्या है? आकाश। और उनके बीच में एक चमकता हुआ जो दिखाई देता है वो क्या है? सन। आगे है द सन। अब हम सन के बारे में पढ़ते हैं। The sun is a huge ball of fire. It gives us heat and light. Both are very important for life on earth. The sun rises in the east and sets in the west. सूर्य अग्नि का एक विशाल गोला है। ये हमें उष्मा तथा प्रकाश देता है। पृथ्वी पर जीवन के लिए दोनों चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। सूर्य पूर्व में उदय होता है। कहाँ से निकलता है सूरज? पूर्व दिशा से। और छुपता कहाँ पर है, डूबता किस दिशा में है, अस्त होता है पश्चिम में। ठीक है, आगे है when we see upward sky at night, जब हम आकाश में रात के समय देखते हैं, we see many small objects and a big shining ball. तो हमें क्या दिखाई देता है? बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें दिखाई देती है और एक बड़ी चमकती गेंद दिखाई देती है। The shining ball is the moon. जो शाइनिंग, अ, चमकती हुई गेंद होती है, बॉल होती है, वो क्या है? चंद्रमा है। It does not have its own light. It shines because of the sun's light. इसका जो चांद है, इसका अपना कोई भी प्रकाश नहीं होता। चांद में अपनी कोई भी रोशनी नहीं होती है। तो फिर वो कैसे चमकता है बच्चों? वो सूर्य के प्रकाश से चमकता है। ठीक है, ये बॉक्स बना है, इसमें क्या है? Neil Armstrong was the first human to land on the sun, on the surface of the moon on 20 July 1969। कौन है ये? 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चाँद पर सबसे पहले जाने वाला, उतरने वाला इंसान कौन था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। ठीक है, इसे आप याद रखेंगे। अगले पेज पे आइए। अगला है the small objects are stars. जो छोटे-छोटे चीज़ें आपको दिखाई देती है आकाश में वो क्या है? स्टार्स है, तारे हैं। Stars twinkle at night. Stars रात को चमकते हैं, टिमटिमाते हैं। The sun is also a star. Sun भी क्या है? एक तारा है। ठीक है। It looks big in comparison to other stars. लेकिन सन बाकी स्टार्स के कंपैरिजन में बहुत ही बड़ा दिखाई देता है, है ना? क्यों दिखाई देता है? Because it is closer to us, क्योंकि वो हमारे बहुत ही नज़दीक है। ठीक है। In the day time other stars are also there but we can not see them because of shining lights, shining light of our sun. जो रात को हमें दिखाई देते हैं छोटे-छोटे बहुत सारे तारे आस-, आसमान में, वो हमें दिन में नहीं दिखाई देते, लेकिन वो दिन के समय भी वहीं आ-, आसमान में ही होते हैं, लेकिन फिर भी हम उन्हें नहीं देख पाते। क्यों? क्यों? क्योंकि जो सन होता है, दिन में सन निकलता है, सूरज निकलता है, और सूरज की रे-, रोशनी जो होती है वो इतनी ज़्यादा होती है कि उसके आगे हमें स्टार्स की रोशनी दिखाई ही नहीं देती। ठीक है। The sun has eight objects revolving around it. अब क्या बोला है? सूर्य के आठ पिंड हैं जो उसके चारों तरफ घूमते रहते हैं। ठीक है। दे आर कॉल्ड प्लैनेट्स, और जिसे हम क्या कहते हैं? Planets. Earth is also a planet. Earth भी क्या है? एक प्लेनेट है। It is one of them. इन आठ ग्रहों में अर्थ भी है एक, है ना। All the planets revolve around the sun in the, in their fixed orbit.
जो सभी ग्रह हैं, ठीक है, सभी ग्रह अपनी निश्चित कक्षा में, उनकी जो फिक्स जो रास्ते हैं ना, उस पे सूर्य की परिक्रमा करते हैं, अपने फिक्स जगह पे चलते हुए, कक्षा में चलते हुए सूर्य की परिक्रमा करते हैं, यानी चारों तरफ घूमते हैं। Each planet has its own moon, और हर प्लेनेट का अपना चाँद होता है, ठीक है ना। जैसे हमारे अर्थ का, हमारी धरती का चाँद है, वैसे ही हर ग्रह का अपना चाँद होता है। वे संख्या में एक या अधिक भी हो सकते हैं। हमारी पृथ्वी का एक चंद्रमा है, जैसे हमारी पृथ्वी का कितने चंद्रमा हैं, हमारे पृथ्वी का सिर्फ एक ही चंद्रमा है, लेकिन बाकी ग्रहों के एक भी होते हैं, एक से ज़्यादा भी होते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये चैप्टर आपको समझ आया होगा, समझ के पढ़ना है, इसको अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, जय हिंद बच्चों।